Hello friends, welcome to Target RBI YouTube channel. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. आप सबको पता है कल ही यानी कि 29 अक्टूबर को UPSC प्रीलिम्स का रिजल्ट आ गया है। अभी आ, कुछ स्टूडेंट्स पास हो गए प्रीलिम्स में, नियर अबाउट दस हज़ार के आसपास स्टूडेंट पास हुए होंगे। तो वो उनके पास अभी क्लियर टारगेट है कि वो अभी मेंस की तैयारी उनकी कंटिन्यू रखेंगे और फुल फ्लेज में चालू करेंगे। और साइमल्टेनियसली कुछ स्टूडेंट ऐसा है कि आ, मतलब RBI पे भी ध्यान रहता है उनका कि वो देते हैं। हम आगे देखेंगे, मैं आपको डेटा बताऊंगा कि जो लोग UPSC में इस साल रैंक लाए उनका RBI में भी फाइनल सिलेक्शन हुआ है। यानी कि ऐसा नहीं है कि वो प्रीलिम्स पास हो गए तो RBI या फिर अदर जो अल्टरनेटिव होते हैं वो उसको भूल जाएंगे, वो तो दोनों साथ में चलते रहेंगे। अभी UPSC को मेजर फोकस करेंगे। लेकिन अभी ऐसे स्टूडेंट्स हैं कि जिनका प्रीलिम्स नहीं हो पाया, उनके सामने बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि अभी हमें आगे क्या करना है, क्योंकि अगला जो एग्जाम है UPSC प्रीलिम्स का उसको काफ़ी टाइम है। आपको पता है UPSC का स्केड्यूल जो नियर अबाउट फिक्स होता है उसके हिसाब से सात आठ महीने तो कम से कम अगले एग्जाम के लिए, तो इन बिटवीन क्या करें। तो ये अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स को जो नेक्स्ट ऑप्शन होता है, या आप उसको प्लान बी कहिए, कि बहुत सारे जो UPSC एस्पिरेंट्स है वो RBI को भी एज अ प्लान बी के एंगल से देखते हैं। तो इसका एक्चुअल क्या मतलब है, प्रीवियस जो रिजल्ट आया था RBI का उसमें कितने लोग पास हुए, कितने लोगों ने UPSC दिया था, फाइनल कितने लोगों का सिलेक्शन दोनों जगह पे हुआ है, हम आगे के स्लाइड्स में देखते हैं। तो अभी देखिए ये साल में RBI Grade B 2021 में जो स्टूडेंट हुए थे नियर अबाउट 65 टू 70 परसेंट जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं वो UPSC के सीरियस एस्पिरेंट्स है। मतलब ऐसा नहीं कि फॉर्म भर दिया, ठीक है, यानी कि ऐसे स्टूडेंट्स थे इन्होंने दोनों का बहुत ही सिंसियरली पढ़ाई किया था। नियर अबाउट मैंने खुद ने लास्ट ईयर नियर अबाउट साढ़े सात सौ में से तीन सौ पचास के आसपास इंटरव्यू लिए थे। तो इंटरव्यू में हम पूछते कि आपने UPSC की तैयारी की है क्या, इंटरव्यू दिया है क्या, मेंस दिया है क्या, तो ये जो नंबर है नियर अबाउट 65 टू 70 परसेंट है। जब मैं सिलेक्शन हुआ था, जब मेरा सिलेक्शन हुआ था RBI में 2011 में, उस टाइम पे भी नियर अबाउट फिफ्टी परसेंट के आसपास UPSC एस्पिरेंट्स थे। और ज्वाइन करने के बाद भी मेरे बैच से कम से कम चार पांच स्टूडेंट ने बाद में UPSC दे के वो IAS, IPS, IRS service join की थी। अभी देखो क्या होता है कि मेन जो टारगेट है आजकल, जो बहुत ही हम कहते हैं कि एम्बिशियस स्टूडेंट्स है, उनका मेन टारगेट होता है UPSC एग्जाम देना और वो भी आईएएस बनना, आईपीएस बनना, आईआरएस बनना, इस टाइप के एम होते हैं। लेकिन क्या होता है आपको पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर अप्लाई करते हैं, तो इतना ईजी नहीं है किसी को भी कि हंड्रेड परसेंट वहाँ पर सिलेक्शन हो जाए। तो फिर अगर UPSC नहीं होता है तो नेचुरली हमारे पास सेकंड कुछ ऑप्शन, थर्ड फोर्थ ऑप्शन होना चाहिए। तो नॉर्मली लोग स्टेट पीसीएससी पीसीएस की तैयारी करते हैं, यानी कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन जो है, या फिर या आपको पता है एपीएफसी है, असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर है, ईएसआईसी है, या फिर आपको पता है कि सेंट्रल आर्म फोर्सेस जो है, पुलिस फोर्सेस, उसकी भी वो तैयारी करते हैं। सेकंड जो लाइन ऑफ थॉट है उन उनके दिमाग में रहता है कि RBI की तैयारी करें Grade B का, क्योंकि आपको पता है सैलरी सीटीसी पकड़ेंगे तो 20-25 लाख के आसपास जाती है, या फिर नाबार्ड की तैयारी करते हैं फिर, या सेबी की है। थर्ड जो लाइन है वो एसएससी की तरफ जा सकते हैं, वो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनेंगे या फिर वहाँ पे ऑडिटर की भी पोस्ट होती है, या फिर last option bank PO. Generally UPSC करने वालों को बैंक पीओ इतना पसंद नहीं आता है, क्योंकि एक बार आपने अगर डीएम बनने का सोच लिया तो फिर बैंक पीओ का जॉब कुछ अच्छा नहीं लगता है। लेकिन अगर कुछ ऑप्शन ही नहीं है तो फिर ठीक है यार, कुछ ना कुछ कम से कम एसबीआई पीओ होंगे तो लाख भर तो सैलरी मिल जाती है, तो वो एक लास्ट ऑप्शन लोगों का रहता है। तो ये एक सिनारियो है। अभी मेन जो टारगेट होता है लोगों का, आईआईटी करो या आईआईएम करो, UPSC में आईएएस बनने का है, फॉरेन सर्विस में जाना है, पुलिस में जाना है या फिर रेवेन्यू सर्विस में जाना है। तो ये आज का सिनारियो है। तो अभी RBI Grade B क्यों, मतलब अगर UPSC नहीं होता है तो RBI Grade B क्यों, तो इसका ये है कि ये एक लाइक मिनी UPSC एग्जामिनेशन है। जैसे प्रीलिम्स है, यहाँ पे फेज़ वन होता है, मेंस है तो फेज़ टू है एंड इंटरव्यू है। प्रीलिम्स में क्या है, आपको क्वांट है RBI में, रीजनिंग है, इंग्लिश है, इसको हम UPSC की सीसैट के से कंपेयर कर सकते हैं। और RBI को जो जीएस है, जनरल अवेयरनेस है, वो UPSC के जीएस से कंपेयर सकते हैं। इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है, इसका अगर आप हंड्रेड पकड़ेंगे तो इसका स्कोप दस से बीस के आसपास होगा, क्योंकि UPSC में आपको बहुत वास्ट पढ़ना पड़ता है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी। लेकिन आपने ये अगर पढ़ा है तो फिर ये आपको मुश्किल नहीं होगा। अगर RBI का फेज़ टू देखेंगे, वहाँ पे इंग्लिश का पेपर है जो आपको टाइप करना है। UPSC में भी इंग्लिश का पेपर होता है, आपको पता है कंपलसरी पेपर होता है वो लैंग्वेज वाला। इकोनॉमिक एंड सोशल इशूज है, इसका सिलेबस मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। एंड एक फाइनेंस एंड मैनेजमेंट होता है। तो ये हो गया UPSC की मेंस की तरह। एंड फाइनली RBI का इंटरव्यू है एंड यहाँ पे UPSC का इंटरव्यू है। तो आप इसको ये कंपेयर कर सकते हैं कि जो आपका UPSC का एग्ज़ाम है और RBI का एग्ज़ाम, इसकी तैयारी आप साथ में कर सकते हैं। और अभी जो स्टूडेंट है जिन्होंने UPSC के प्रीलिम्स का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छी तरीके से दिया था, तो उनके लिए RBI इतना मुश्किल नहीं होगा। बस कुछ एरिया ऐसा है जो फाइनेंस से आता है वो आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा, otherwise you are actually ready to give RBI grade B examination. बस आपको थोड़ा सा एक अलग एंगल से यहाँ पर सोचना पड़ेगा। तो अभी हम ये देख लेते हैं कि ये ट्वेल्व स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि जिनका RBI में भी सिलेक्शन हुआ था एंड UPSC में भी उनका फाइनल सिलेक्शन हुआ है।
मतलब नियर अबाउट पचास के आसपास लोगों ने तो दोनों इंटरव्यू दिए थे, ये मुझे पता है। लेकिन फाइनल सिलेक्शन देखते थे, देख लेते हैं, जैसे RBI में इनका सिक्स रैंक आया था, वन फिफ्टी वन रैंक आया। आप देख लीजिए काफ़ी मतलब ये सदफ चौधरी है, इनका ट्वेंटी थ्री रैंक आया था UPSC में, आया है इस बार, एंड RBI में भी उनका रैंक काफ़ी अच्छा है। यानी कि ये देख लीजिए कि ये लोग आईएएस, आईपीएस, आईआरएस बनने वाले हैं, आईएफएस बनने वाले हैं, लेकिन उन्होंने RBI को एक प्लान बी करके एक रखा था, क्योंकि क्या है आपको पता नहीं, बहुत अनसर्टन है UPSC में। मुझे ये भी पता है काफ़ी सारे मेरे फ्रेंड्स हैं जो आईपीएस है, कोई आईआरएस है, ऐसा नहीं गारंटी दे सकते वो कि अगले साल प्रीलिम्स निकाल लेंगे, क्योंकि एवरी टाइम it's challenging है कि आपको वो एग्जाम देके पास करने का। तो ये स्टूडेंट ऐसे थे जिनका UPSC में फाइनल सिलेक्शन हुआ था और RBI में भी हुआ था, यानी कि ये स्टूडेंट है, इन्होंने भी RBI को एक सेकंड ऑप्शन करके कंसिडर किया था। तो आप भी एक RBI के एग्जाम को एक सेकंड ऑप्शन आपका या थर्ड ऑप्शन आप कंसिडर कर सकते हैं और इसका प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो ये था एक हमारा लास्ट ईयर का रिजल्ट। लास्ट ईयर टोटल 257 लोगों का सिलेक्शन होता फाइनल, उसमें से हमारे नियर अबाउट 116 स्टूडेंट थे। और ये हमारी फैकल्टी है, RBI के, नाबार्ड के काफ़ी सीनियर लोग हमारे यहाँ पर पढ़ाते हैं, मतलब रिटायर्ड हो चुके हैं, ठीक है। ये सीजीएम लेवल के ऑफिसर्स है, आप यहाँ पे देख लीजिए, इनका प्रोफाइल देख लीजिए। एसबीआई में भी जीएम थी मैडम रश्मि प्रसाद मैडम, मैं भी खुद RBI में मैनेजर था, सीपी जोशी एजीएम थे, एंड काफ़ी हमारी अच्छी टीम है जो आपको गाइड करने के लिए रेडी है। तो अभी हम शॉर्ट में जस्ट पैटर्न देख लेते हैं, कुछ स्टूडेंट्स को पता नहीं होगा तो उनको पता चल जाएगा। फेज वन में देख लीजिए, यहाँ पर UPSC के स्टूडेंट्स को ज़्यादा चांस इसलिए है क्योंकि उनका जीए काफ़ी अच्छा होता है। तो यहाँ पर 80 में से नियर अबाउट 60 के आसपास अगर नॉर्मल पेपर आता है, जैसे लास्ट टू लास्ट ईयर 122 कट ऑफ था, तो उस साइड में उस एग्जाम में 60 मार्क्स आप ला सकते हैं, यानी कि आपका नियर अबाउट फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट जो कट ऑफ है आपका वो जीए से ही निकल जाता है। फिर रीजनिंग है, इंग्लिश है, क्वांट है, टोटल 200 मार्क का फेज वन का पेपर होता है। जिन्होंने UPSC का, जीएस का एंड सीसेट का अच्छा पढ़ाई किया है उनको यहाँ पर ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। अब ये है आपको क्या करना है, अगर आपको प्रीवियस ईयर के RBI के पेपर देखने हैं तो आप हमारे वेबसाइट पे जाइए, आप यहाँ पे प्रीवियस ईयर के पेपर पे क्लिक करेंगे तो फिर आपको ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर 2015 से लेके 15, 16, 17, 18, 19, 20 में एग्जाम नहीं हुआ था, 21 यानी कि 6 पेपर है। यहाँ पे जाके आप पेपर देख लीजिए तो एक आपको आइडिया आ जाएगा कि आप ये कर सकते हो नहीं कर सकते। लेकिन मुझे लगता है कि UPSC करने वाले स्टूडेंट्स को ये एग्जाम बिल्कुल ही मुश्किल नहीं लगेगा। अब ये फेज टू का आप सिलेबस देख लीजिए, इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज, ये जो सारे टॉपिक्स है ना UPSC के स्टूडेंट काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं। ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है, इंडियन इकोनॉमी है, ग्लोबलाइजेशन है, सोशल स्ट्रक्चर, यानी कि आज के डेट में UPSC के स्टूडेंट्स इसको नियर अबाउट 55 टू 60% मार्क्स ला सकते हैं। लेकिन थोड़ा आपको RBI के एंगल से आप पढ़ाई करेंगे तो काफ़ी अच्छे मार्क्स आपको यहाँ पर मिल सकते हैं।
तो ये हो गया फाइनेंस का सिलेबस है यहाँ पर। अगर आप देखेंगे ना, ये जो पूरा फाइनेंशियल सिस्टम आपने पढ़ा है, फाइनेंशियल मार्केट्स भी पढ़ा है, यहाँ पर कुछ कुछ ऐसा एरिया है जैसे रिस्क मैनेजमेंट है, ये नहीं पढ़ा होगा, बेसिक्स ऑफ डेरिवेटिव ये नहीं पढ़ा होगा, उसके बाद ग्लोबल फाइनेंशियल मार्केट पढ़ा है, फाइनेंशियल इंक्लूजन पढ़ा है, ये पाँच नंबर का टॉपिक नहीं पढ़ा होगा यहाँ पे। उसके बाद कॉर्पोरेट गवर्नेंस भी पढ़ा होगा, यूनियन बजट तो काफ़ी फेवरेट टॉपिक है UPSC वालों का, इन्फ्लेशन भी पढ़ा होगा आपने, फिनटेक भी अभी तक नहीं है लेकिन न्यू टॉपिक है तो UPSC में भी ये आ सकता है। तो बस एक दो टॉपिक आप छोड़ देंगे तो ये भी पूरा सिलेबस है फाइनेंस का, ये भी सारे UPSC एस्पिरेंट्स ने कभी ना कभी तो भी पढ़ा होगा। अभी मैनेजमेंट देखते थे, ये मैनेजमेंट का सिलेबस है जिनका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल है UPSC में, जैसा मेरा खुद का था पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑप्शनल, और जिनका मैनेजमेंट है उन्होंने ये सारा टॉपिक्स पढ़ा होगा, या फिर साइकोलॉजी में भी कुछ टॉपिक्स इंक्लूड ये होते हैं। अगर आपने ये सिलेबस नहीं पढ़ा होगा तो आप मैक्सिमम वन वीक में इसकी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है, इतना मुश्किल नहीं है, एक वीक में पूरा हो जाएगा। थेरोटिकल है, आपको पढ़ने की काफ़ी आदत है तो ये बहुत ही ईजीली हो जाएगा। अब ये इथिक्स है, इथिक्स तो UPSC वाले को काफ़ी फेवरेट सब्जेक्ट होता है पढ़ने के लिए। तो ये RBI ने लास्ट ईयर नया टॉपिक इंट्रोड्यूस किया इथिक्स, तो आपको ये भी टॉपिक अगर आपने मेंस में इथिक्स का पढ़ाई किया होगा तो ये भी आपको काफ़ी आसान लगेगा। तो ये अभी आपको पता चल गया होगा कि अगर आपने UPSC का अच्छी तरीके से पढ़ाई किया है तो एक RBI Grade B का जो एग्ज़ाम है उसको आप एक सेकंड ऑप्शन की तरफ देख सकते हैं, उसका पढ़ाई चालू कर सकते हैं। अगर आपको हमारा कोर्स लेना है तो अभी फेस्टिवल डिस्काउंट चालू है हमारे यहाँ पे 38% का, लेकिन अगर आप हमारे वेबसाइट को विजिट कीजिए, वहाँ से आप नंबर लेके अगर हमारे टीम को कॉल बैक करेंगे और उनको मेरा नाम बताइए कि सुशील सर ने बोला था कि ये जो वीडियो जिन्होंने देखा उनको हम forty two forty five percent discount offer करेंगे, तो आप इन उनसे एक बार रिक्वेस्ट कर लीजिए। तो बस मेरे तरफ से यही था आपको कि आप, मुझे पता है रिज़ल्ट जिनका लोगों का नहीं आया वो काफ़ी अभी थोड़े से मतलब दुखी होंगे, लेकिन आपको जल्द से जल्द उभरना है और आगे आपके जो प्लान्स हैं नेक्स्ट UPSC का प्रीलिम्स आप देंगे ही देंगे, लेकिन एक प्लान भी रेडी रखिए और ये एग्ज़ाम का अच्छे तरीके से सोचिए इसके बारे में, और अगर, अगर कुछ आपको हेल्प लगती है तो आप हमारे टीम से कॉल करके आप मुझसे बात कर सकते हैं। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.